नमस्कार, मैं हूं शारदा जायसवाल और आप देख रहे हैं IN24News की खास पेशकश किला बचाने की चुनौती। एक लंबे इंतजार के बाद आखिरकार गांधी परिवार के सदस्यों के चुनाव लड़ने के सस्पेंस से पर्दा उठ गया है। उत्तर प्रदेश की रायबरेली सीट से कांग्रेस ने अपने उम्मीदवार का ऐलान कर दिया है। कांग्रेस ने सोनिया गांधी की इस सीट से अपने पूर्व अध्यक्ष rahul gandhi को चुनावी मैदान में उतारा है। इस सीट पर पांचवें चरण में 20 मई को मतदान होना है। इस सीट के लिए नॉमिनेशन के अंतिम दिन कांग्रेस ने रायबरेली से rahul gandhi की उम्मीदवारी का ऐलान किया है। हालांकि प्रियंका गांधी ने चुनाव से दूरी बना ली है। वैसे आपको बता दें कि इस सीट से कांग्रेस की पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी सांसद हैं। 2019 के आम चुनाव में कांग्रेस यूपी की केवल एक लोकसभा सीट ही जीत सकी थी और वह सीट रायबरेली थी। 2024 के चुनाव में rahul gandhi के सामने यूपी में गांधी परिवार का अंतिम किला बचाने की चुनौती होगी। इस बार कांग्रेस अखिलेश यादव की अगुवाई वाली समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन कर चुनाव मैदान में उतरी है और पार्टी को गांधी परिवार के गढ़ में बड़ी जीत की उम्मीद है। रायबरेली सीट पर भारतीय जनता पार्टी ने कांग्रेस से ही आए दिनेश प्रताप सिंह को उम्मीदवार बनाया है। दिनेश प्रताप योगी सरकार में मंत्री भी हैं। 2019 के लोकसभा चुनाव से ठीक पहले दिनेश हाथ का साथ छोड़ बीजेपी में आए थे। 2019 के चुनाव में सोनिया गांधी के खिलाफ भी बीजेपी ने दिनेश को ही उम्मीदवार बनाया था। सपा और कांग्रेस का गठबंधन है। जब गठबंधन नहीं था तब भी सपा ने पिछले कुछ चुनाव में इस सीट से कांग्रेस के समर्थन में उम्मीदवार नहीं दिया था। कांग्रेस और बीजेपी के चुनावी मुकाबले को बसपा त्रिकोणीय बना रही है। मायावती की अगुवाई वाली बसपा ने इस सीट से ठाकुर प्रसाद यादव को उम्मीदवार बनाया है। बसपा की रणनीति यादव और दलित वोटों का नया समीकरण गढ़ने की है। हालांकि रायबरेली का चुनावी इतिहास देखें तो गांधी परिवार के सदस्य जब चुनाव मैदान में उतरते हैं तो इस सीट पर जाति का फैक्टर उतना हावी नहीं रहता जितना आसपास की सीटों पर नजर आता है। रायबरेली लोकसभा सीट के जातीय और सामाजिक समीकरणों की बात करें तो यहाँ करीब 11% ब्राह्मण, करीब 9% राजपूत, 7% यादव वर्ग के मतदाता हैं। यहाँ दलित वर्ग के मतदाताओं की तादाद सबसे अधिक है। रायबरेली लोकसभा क्षेत्र में कुल करीब 34% दलित मतदाता हैं। यहाँ मुस्लिम 6%, लोध 6% और कुर्मी 4% के करीब है। अन्य जाति वर्ग के मतदाताओं की तादाद भी करीब 23% होने के अनुमान है। हिंदी बेल्ट में उम्मीदवार की जाति देखकर या राजनीति दल देखकर वोट करने का ट्रेंड भी रहा है, लेकिन रायबरेली में गांधी परिवार से किसी सदस्य के चुनाव लड़ने पर जाति का फैक्टर जीरो नजर आया है।
रायबरेली लोकसभा सीट के चुनावी इतिहास की बात करें तो यहाँ सीट उन्नीस सौ सत्तावन के आम चुनाव से अस्तित्व में है। उन्नीस सौ इक्यावन और बावन के पहले चुनाव में रायबरेली और प्रतापगढ़ दोनों जिलों को मिलाकर एक लोकसभा सीट हुआ करती थी और तब पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के पति फिरोज गांधी यहां से सांसद निर्वाचित हुए थे। रायबरेली सीट के अस्तित्व में आने के बाद फिरोज गांधी ने दूसरे आम चुनाव में सीट का रुख कर लिया और चुनाव जीतकर संसद पहुंचे। इस सीट से चुनाव उपचुनाव मिलाकर कुल 16 बार कांग्रेस के उम्मीदवारों को जीत मिली है, जबकि तीन बार गैर कांग्रेसी उम्मीदवार विजयी रहे। रायबरेली और नेहरू गांधी परिवार का नाता पुराना है। इस सीट का पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी और सोनिया गांधी संसद में प्रतिनिधित्व कर चुके हैं। पत्रकार से राजनेता बने फिरोज गांधी के निधन से रिक्त हुई रायबरेली सीट के लिए 1960 में उपचुनाव हुए। इस उपचुनाव और उन्नीस सौ बासठ के चुनाव में इस सीट से नेहरू गांधी परिवार का कोई सदस्य चुनाव मैदान में नहीं उतरा। इंदिरा गांधी ने उन्नीस में बतौर राज्यसभा सदस्य सियासी डेब्यू किया और इसके बाद उन्नीस सौ सड़सठ के चुनाव में रायबरेली से ही चुनावी राजनीति का आगाज किया। इंदिरा ने रायबरेली सीट से उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ सतहत्तर और 1980 यानी लगातार चार बार लोकसभा चुनाव लड़ा। इंदिरा को तीन बार जीत मिली, जिसमें से एक बार कोर्ट ने उनके निर्वाचन को अवैध ठहराया, तो एक बार उन्हें हार का सामना करना पड़ा। 1971 के चुनाव में रायबरेली सीट से तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के सामने सोशलिस्ट पार्टी के उम्मीदवार राजनारायण की चुनौती थी। जब चुनाव नतीजे आए, कांग्रेस उम्मीदवार इंदिरा को विजयी घोषित कर दिया गया था, लेकिन राजनारायण ने सरकारी तंत्र के दुरुपयोग और चुनाव में धांधली का आरोप लगाते हुए चुनाव नतीजे को इलाहाबाद हाईकोर्ट में चुनौती दी। राजनारायण की इस याचिका पर सुनवाई करते हुए हाईकोर्ट ने इंदिरा गांधी के निर्वाचन को अवैध घोषित कर दिया। इलाहाबाद हाईकोर्ट के इस फैसले के बाद इंदिरा गांधी सुप्रीम कोर्ट गई और इस घटना को देश में इमरजेंसी लागू करने के इंदिरा सरकार के फैसले का आधार माना गया। इमरजेंसी के बाद 1977 में हुए चुनाव में इस सीट पर फिर से इंदिरा गांधी के सामने राजनारायण की चुनौती थी। 1977 में बाजी भारतीय लोक दल के राजनारायण के हाथ लगी। राजनारायण रायबरेली सीट से जीत हासिल करने वाले पहले गैर कांग्रेसी सांसद बने। इंदिरा गांधी ने 1980 में रायबरेली से जीत हासिल की, लेकिन वह संयुक्त आंध्र प्रदेश की मेंढक सीट से विजयी रही थी। इंदिरा गांधी ने रायबरेली सीट छोड़ दी और उपचुनाव में अरुण नेहरू कांग्रेस के टिकट पर जीतकर संसद पहुंचे। अरुण उन्नीस सौ चौरासी में भी कांग्रेस के टिकट पर सांसद निर्वाचित हुए। उन्नीस सौ नवासी और उन्नीस सौ में कांग्रेस की शीला कौल संसद पहुंची, लेकिन उन्नीस सौ छियानबे और उन्नीस सौ अट्ठानबे में इस सीट से बीजेपी के अशोक सिंह विजयी रहे। उन्नीस सौ निन्यानबे के चुनाव में कांग्रेस ने कैप्टन सतीश शर्मा को टिकट दिया। कैप्टन सतीश ने यह सीट फिर से कांग्रेस की झोली में डाल दी। 2004 के लोकसभा चुनाव में रायबरेली और नेहरू गांधी परिवार की 24 साल लंबी दूरी खत्म हुई। 2004 में अमेठी की विरासत अपने बेटे rahul gandhi को सौंप सोनिया गांधी ने रायबरेली से पहली बार चुनाव लड़ा और करीब ढाई लाख वोट के बड़े अंतर से जीत हासिल की। सोनिया गांधी 2009 में तीन लाख बहत्तर हजार से अधिक वोट के अंतर से चुनाव जीतकर संसद पहुंची। सोनिया 2014 और 2019 में भी रायबरेली से जीत हासिल करती रही। जब कांग्रेस यूपी में महज दो और एक सीट पर सिमट गई थी, rahul gandhi पहली बार इस सीट से लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं। अब उनके सामने कांग्रेस के इस अंतिम किले को बचाने की चुनौती होगी। बहरहाल इस पेशकश में बस इतना ही। बाकी की ताजा तरीन खबरों के लिए बने रहिए IN24News के साथ।